नमस्कार, आप देख रहे हैं We News 24 और मैं हूं कैमरामैन पवन शाह के साथ दीपक कुमार। जैसा कि आप जान रहे हैं कि मैं इस समय We News 24 का चुनावी सफरनामा बिहार के sitamarhi जिले में, और मैं यहाँ के जगह-जगह का आपका जो स्थिति से मैं वाकिफ़ करा रहा हूँ। और आपको मैं बताते चलूँ कि इस जिला को जो नगर निगम बनने के बाद ये पहला चुनाव है और यहाँ आपको मेयर में तकरीबन मेयर में 30 है, उप मेयर में 33 है और बाकी जो ब-, 39 वार्ड है उसमें बहुत सारे प्रत्याशी है। तो मैं इस समय sitamarhi के जो नया जो वार्ड है, शायद पुराना ये वार्ड, आ, 2 था और अब नया जो है 16 वार्ड है। तो मैं 16 वार्ड में मैं यहाँ, यहाँ पर आया हूँ एक प्रत्याशी के पास जिनका नाम है अमरेंद्र कुमार पासवान उर्फ गुड्डू, और यहाँ पर और भी कई प्रत्याशी है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो है थोड़ा ये जो सीट जो है अति पिछड़ा सीट में है, S C S T seat में आता है और यहाँ पे जो कैंडिडेट है तो सब उ-, उसी से हैं। तो इसमें सबसे पहले मैं अमरेंद्र कुमार पासवान जी से मैं बात करता हूँ। सर, आपका मेरे चैनल में स्वागत है।
धन्यवाद।
अच्छा, ये बताएं अमरेंद्र जी, आपके वार्ड में कितने प्रत्याशी हैं,
मेरे वार्ड में कुल छः प्रत्याशी हैं।
कौन-कौन लोग हैं?
एक जय नारायण राउत है, एक अजय पासवान है, एक बैजू पासवान है और एक मुकेश राम है और एक मैं।
और एक आप हैं। ये पहले आपका तो शायद ये पंचायत में लगा करता था, अब ये नगर निगम में आ गया। तो आपको क्या लग रहा है कि नगर निगम में आने के बाद में क्या आप लोगों की कुछ उन्नति होगी या पंचायत था वही ठीक था?
नहीं, बिल्कुल उन्नति होगी। sitamarhi को नगर निगम बनाने तथा चकमहिला को नगर निगम में शामिल करने के लिए बिहार सरकार तथा तत्कालीन समाहर्ता को मेरा धन्यवाद। सीता चकमहिला ग्राम जो पहले ग्राम पंचायत में आता था, वो अब नगर निगम में आने से यहाँ के जितने भी लोग हैं उसको शहरी सुख सुविधा से जब वंचित रह रहे थे, अब उनका लाभ मिल सकेगा।
अच्छा, ये बताएं अमरेंद्र जी, क्या कभी पहले भी आपने पूर्व में कभी चुनाव लड़ा था?
पूर्व में तो कभी मैं चुनाव नहीं लड़ा, लेकिन सामाजिक सोशल वर्क में हमने काम किया है, बहुत ज़्यादा काम किया है। जैसे मेडिकल क्षेत्र से काम किया हो, कोरोना क्षेत्र में काम किया हो, हमने बहुत काम किया था।
ऐसा कैसे आपका मन में जिज्ञासा हुआ कि मुझे भी चुनाव लड़ना चाहिए और चुनाव आप क्यों लड़ रहे हैं?
मन में था एक बात कि कभी ऐसा मौका आएगा तो मैं चुनाव लड़ूँगा, फिर भी इस बार जो सीट जो सुरक्षित हुआ, अनुसूचित सीट हुआ, तो हमसे ज़्यादा यहाँ के जनता लोग कहा कि नहीं आपको चुनाव में आना चाहिए, ऐसे भी कि आप सामाजिक कार्य में आगे बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं।
तो क्या आपको जनता की बातों पे भरोसा है? क्योंकि जनता कई दफा कहती कुछ और है और करती कुछ और है।
बिल्कुल भरोसा है, जब तक भरोसा भरोसा नहीं तब तक मैं भरोसे पर कायम है और उन पर विश्वास है हमें।
अच्छा, आप ये बताएं, आपके जो वार्ड है ये वार्ड कहाँ से कहाँ तक लगता है और आपकी वार्डों में अगर अभी देखा जाए तो मूलभूत सुविधाओं में क्या-क्या कमी है या क्या हुआ और क्या चीज़ की आवश्यकता है? अगर आप जीतते हैं तो अमरिंदर जी इस वार्ड के लिए क्या करेंगे?
मैंने पहले भी आपको कहा है कि जो शहरी सुख सुविधा से जो वंचित था ग्राम जो पंचायत था, वो शहरी नगर निगम में आने से जो सुविधा है, मतलब शहरी का, शहर का जो मतलब नगर निगम का जो भी फंड है उससे ही मतलब लाभ मिल सकेगा।
तो अभी लगता है कि आपके वार्ड में कोई चीज़ों की कमी है या कुछ चीज़ की आवश्यकता है जो नहीं हुआ पंचायत में रह करके भी, जैसे रोड है, नाला है, रास्ता है, लाइट है, बत्ती है, प्रधानमंत्री योजना के तहत मकान है, वृद्धा पेंशन है, जो भी सरकारी योजनाएं होती है, क्या पंचायत के समय में आम लोगों के पास वो सुविधा पहुंचा या नहीं पहुंचा?
काम तो मुखिया जी के टाइम में काम तो हुआ था, लेकिन सबसे बड़ी समस्या यहाँ जल निकासी का है।
ये जल निकासी आपका ही समस्या नहीं है, पूरे sitamarhi में यह एक अभिशाप है। आप देखते होंगे कि बड़े-बड़े जो जितने प्रत्याशी हैं और जितने लोग हैं सब बहुत बड़े-बड़े दावे करते हैं कि मैंने sitamarhi को स्वर्ग बना दिया, मैं sitamarhi को ये बना दिया, मैं sitamarhi को वो बना दिया, लेकिन उन बातों से ये बिल्कुल हकीकत आप मानते कि नहीं मानते, जो कथनी और करनी में बहुत फर्क है। आप देखते होंगे कि बरसात के महीना में sitamarhi का आधा से ज्यादा वार्ड डूबा रहता है, लोगों के घर में पानी घुसा रहता है, गंदे पानी के बीच पब्लिक चलती है, जनता चलती है। ज्यादा कुछ हल्ला होता है तो यहाँ तक महिला पा के थोड़ा उसको क्या बोलते हैं, रास्ते को काट दिया जाता है, थोड़ा पानी निकासी हो जाता है, लेकिन हर साल का तो यही व्यवस्था। तो सरकार या ना यहाँ का शासन प्रशासन उस तरह का कोई परमानेंट व्यवस्था कर रही है। तो आपको क्या लग रहा है कि अगर मुकेश जी, अ, अमरिंदर जी जीत करके आते हैं तो क्या इन समस्याओं के लिए क्या पहल करेंगे?
अगर मेरे व्यक्तिगत राजनीति और सामाजिक जीवन में मैं वार्ड पार्षद के पद पर चयनित हुआ तो और जनता का सहयोग भी मिला, आशीर्वाद मिला, तो मैं यहाँ जो यहाँ के जो समस्या है जल निकासी का, जल निकासी हुआ, सड़क हुआ, स्वास्थ्य हुआ, सिंचाई हुआ। मेन रूप से हमारा अभी शहर में रहते हुए भी हम लोग कृषि पर निर्भर है। यहाँ
अच्छा, खेती है आपके एरिया में?
बहुत ज़्यादा, बहुत सारा खेती है और मेन रूप से कृषि पर भी निर्भर है ये जो चकमैला ग्राम।
अच्छा, अच्छा,
तो उसके लिए हम ज़्यादा, बहुत ज़्यादा हम प्रयास हम करेंगे हम।
तो चलिए, कुछ अपने जनता को आप हमारे चैनल के माध्यम से कुछ संदेश देना चाहते हैं आप?
हम जनता से यही कहना चाहेंगे कि मेरा जो चुनाव चिन्ह है, मेरा जो चुनाव चिन्ह है वो कलम दवा छाप है, ईवीएम के क्रम संख्या एक पर है। आप अपना स्नेह और आशीर्वाद देकर मेरी जीत का सुनिश्चित भागीदारी बने।
तो जैसा कि अभी आपने अमरिंदर जी को सुना और यहाँ आप जो मेरे साथ में अभी अमरिंदर जी की श्रीमती यानी धर्मपत्नी जी हैं, तो मैं उनसे बात करता हूँ और उनसे मैं रूबरू हो रहा हूँ, उनसे मैं बात करता हूँ। नमस्ते मैम, अपना नाम बताइएगा।
नमस्ते, मेरा नाम गुड़िया है।
और आपको पता है आपका, अच्छा आपका नाम गुड़िया है और आपके पति का नाम है गुड्डू है, तो बहुत अच्छा ही एक जोड़ी है गुड़िया और गुड्डू का। तो <laughs> तो ये बताएं कि आपके श्रीमान जी अभी चुनाव लड़ रहे हैं तो आपको पता ही है और आप भी उसमें सहभागी और आप भी सहयोग करिए। तो आप अपने जनता के यहाँ के जो महिला जो वोटर है यहाँ के जनता से आपका क्या अपील रहेगा, क्या कहना चाहती हैं हमारे चैनल के माध्यम से?
सबसे पहले तो वी न्यूज़ को मेरा धन्यवाद, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से मुझे अपने वार्ड नंबर 16 की जनता से कुछ अपील करने का मुझे मौका मिला है, तो इसके लिए मैं धन्यवाद देती हूँ इस चैनल को। और मेरा इस वार्ड की महिलाएं से, खास करके महिलाओं से मेरा यही अनुरोध है, अपील है दिल से कि मेरे पति जिनका नाम अमरेंद्र पासवान है, उर्फ गुड्डू, वैसे ये गुड्डू नाम से फेमस है यहाँ पे, तो उनका चुनाव चिन्ह कलम दवात छाप है जो सबसे पहले नंबर पे है, तो उस पे अपना वोट डालें और भारी से भारी बहुमत से उन्हें विजयी बनाएं। और मेरा यही दिल से, ताकि जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स है या बिहार गवर्नमेंट की स्कीम्स है तो उसे ये इम्प्लीमेंट करे और अपने एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुंचाने में ये हमारे समाज की सेवा करे, इसके लिए।
अच्छा मैम, एक चीज़ मैं आपको कहूँगा, आप महिला हैं और ख़ास करके महिलाओं को बहुत समस्याएं होती हैं और वैसे भी बिहार जो है एक दबा कुचला राज्य ही माना जाता है, यानी कि बहुत ही पिछड़ा राज्य माना जाता है। हमेशा देखते हैं यहाँ पे बाढ़ ग्रस्त रहता है, कोई ना कोई आम समस्या बना ही रहता है। तो आपको क्या लगता है कि आपके नज़र में क्या बिहार की महिलाओं को क्या क्या समस्या है और आपकी वार्डों में जो महिला है उनको क्या क्या समस्या है?
समस्याएं तो वैसे मेरे वार्ड में भी है और कई जगह भी है, बट मैं अपने वार्ड के बारे में ही बोलूँगी कि अशिक्षा के कारण भी बहुत से जैसे कि जानकारियाँ लोग को नहीं मिल पाते हैं, तो इसके लिए मैं
लोगों को जागरूक करेंगे। और ऐसे भी आपका जो श्रीमान का निशान बहुत अच्छा है, कलम दवात यानी कि साक्षरता की कमी है, तो साक्षरता में सबसे पहले कमल कलम और दवात की ही ज़रूरत है।
जी जी जी। तो इन्हें कलम दवा छाप ही मिला है तो इसके लिए मैं अपने और ख़ास करके जो वार्ड नंबर सोलह की महिलाएँ हैं तो उन्हें मैं इसके मार्फत से भी उन्हें मैं जागरूक कर रही हूँ, क्योंकि कलम से जो मज़बूत होते हैं वो हर क्षेत्र में मज़बूत ही होते हैं। जी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद है गुड़िया जी का, जिन्होंने आप पढ़ी लिखी। अच्छा, कितने तक आपके एजुकेशन क्या है?
मैंने एम ए किया है।
एमए किया है। कोई जॉब कर रही है कि हाउसवाइफ है?
फ़िलहाल तो हाउस वाइफ ही हूँ।
तो आगे का क्या विचार सोच रहे हैं कि कुछ अगर आपके श्रीमान को मौका मिलता है तो इनके कंधे से कंधे मिलाकर इनका साथ देंगी?
बिल्कुल बिल्कुल साथ देंगे।
तो देखिए, बहुत बड़ी बात है, पढ़ी लिखी महिला है और सबसे बड़ी की साक्षर है, एमए है। तो खास करके जो बिहार में जो महिलाओं में आज के टाइम में तो खैर लोग जागरूक है, जो पहले के जो लोग हैं वो अशिक्षित है और खास करके यहाँ शिक्षा का व्यवस्था का भी उतना जो सही का है वो नहीं है। तो खास करके पढ़ी लिखी भी है और इनके श्रीमान भी है, तो वो भी एक समाज सेवा का भावना लेके चलते हैं। तो हम लोगों का विश्वास भी है कि अगर ये जीतते हैं तो अपने वार्ड को एक आदर्श वार्ड बनाएंगे। तो चलिए, इसी के साथ मैं ये चुनावी सफरनामा वार्ड नंबर 16 का यहाँ पे समाप्त करके दूसरी ओर में बढ़ता हूँ। नमस्कार, धन्यवाद।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।